तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि ISRO foreign rockets कब यूज करता है। तो चलिए जानते हैं। तो ISRO के पास foreign rockets यूज करने के लिए दो कारण है। सबसे पहला तो इजी है, सैटेलाइट का वेट। अगर सैटेलाइट का वेट हमारे सबसे पावरफुल रॉकेट जो कैरी कर सकते हैं उससे ज्यादा है तो उन्हें जबरदस्ती से foreign rocket के ऊपर लॉन्च करना होगा। करंटली GSLV मार्क 3 हमारा सबसे मोस्ट पावरफुल रॉकेट है। वो 4 टन का सैटेलाइट जियो ट्रांसफर ऑर्बिट में डिप्लॉय कर सकता है। इसे अपग्रेड करने के बाद शायद 6 टन हो जाए, बट उसको टाइम है। करंट सिचुएशन में बस 4 टन। ये हुआ फर्स्ट सिचुएशन। सेकंड सिचुएशन जो कभी कभार आता है वो है अवेलेबिलिटी के बारे में, यानी रॉकेट है कि नहीं उनके पास मैन्युफैक्चर्ड। अब GSLV मार्क 3 उतने हाई नंबर्स में मैन्युफैक्चर नहीं होता है, काफी कम होता है। और इस ईयर 2020 में तो बहुत बिजी है GSLV मार्क 3, तो उसको, उसके ऊपर काफी सारे लॉन्चेस असाइंड है और मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्च होगा गगनयान का जो इस साल होगा GSLV मार्क 3 के ऊपर, तो उसके लिए रॉकेट अवेलेबल होना बहुत जरूरी है। GSLV के बहुत कंपोनेंट्स प्राइवेटली मैन्युफैक्चर होते हैं, जैसे कि उसके जो सॉलिड रॉकेट बूस्टर्स है जो दो दोनों तरफ कोर के, वो L and T Larsen and Toubro manufacture करता है। जो उसके विकास इंजन है उसके ही नहीं सब विकास इंजन गोदरेज एरोस्पेस मैन्युफैक्चर करता है। उसके कारण रॉकेट की अवेलेबिलिटी हर बार होना काफी डिफिकल्ट है ISRO के लिए। GSLV मार्क 3 बहुत कम नंबर्स में मैन्युफैक्चर होता है। इससे पहले टॉक्स थे कि GSLV मार्क 2 को अपग्रेड किया जाएगा थोड़े हाई वेट के लिए ताकि ऐसे सिचुएशंस में हेल्प कर पाए, बट उसके बारे में कोई न्यूज ही नहीं बाहर आई उसके बाद। तो बस यही था, छोटा सा वीडियो था। GyanKiGareebi सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत।